जी नमस्कार, मैं aiims delhi से रवि कुमार गुप्ता आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने skeleton nursing के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। सभी को नमस्कार। आज की जो इस क्लास में हम कुछ IMPORTANT IMAGES के बारे में बात करेंगे, कुछ जो कि महत्वपूर्ण इमेजेस होती हैं जो कि आपके एग्जाम्स के रिगार्डिंग पूछी जाती हैं, norcet में काफ़ी बार पूछी गई हैं। ज़्यादातर जो aiims delhi जो क्वेश्चन आंसर करवाता है, आपसे जो क्वेश्चन पेपर लेता है, वो अपने ही इंस्ट्रूमेंट को बार-बार पूछता रहता है। जैसे कि मैं आपसे बात करूं कि जो aiims delhi के आईसीयूज़ के अंदर, सीसीयूज़ के अंदर, इमरजेंसी के अंदर, ओटीज़ के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं, जो इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं, जो मशीनरी यूज़ होती है, उन्हीं के अकॉर्डिंग एग्जाम में क्वेश्चन आते रहते हैं। सो उन्हीं के अकॉर्डिंग मैं आपको अकॉर्डिंग टू aiims delhi ICU के अंदर <clears throat> जो भी चीज़ें आपको मौजूद देखने को मिलती हैं, जो भी चीज़ें डेली रूटीन में होती हैं, जो ड्रेन होते हैं, बहुत सारे ड्रेन्स होते हैं, बहुत सारे वेंटिलेटर्स होते हैं, टाइप टाइप की चीज़ें होती हैं, डिफरेंट टाइप की चीज़ें होती हैं, उन सब के बारे में हम आज की क्लास में डील करेंगे। ये क्लास आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी आपके एग्जाम्स के रिगार्डिंग, तो बने रहिएगा मेरे साथ। क्लास को शुरुआत करने से पहले हम <clears throat> कुछ मोटिवेशनल थॉट के बारे में देखते हैं। जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें होंगी, जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें होंगी, और जितनी बड़ी तकलीफें होंगी उतनी बड़ी कामयाबी होगी। इस बात का मतलब पता लगा आपको कि आपका जो सपना है, आप जितना उसको बड़ा रखोगे, आप सोचते हो कि काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि नहीं मैं तो सीएचओ लग जाए, सीएचओ में लग जाऊं तो बहुत है मेरे लिए। नहीं, आप norcet का सपना रखें। क्या रखें बच्चों? norcet का सपना रखें, एम्स में लगने का सपना रखें, तो तकलीफें जरूर बड़ी होंगी लेकिन आपकी कामयाबी उतनी अच्छी होगी। आगे बात समझ में आपको आपके गांव के अंदर आपके लोग आपको जानेंगे, आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपके घर वालों की रिस्पेक्ट करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपका नज़रिया जो है उनका बदल जाता है। आगे बात समझ में। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। आपको रिलैक्स होकर क्वेश्चन को समझना है, आंसर करना है, नहीं आई तो बार-बार पूछना है। चलिए, आइडेंटिफाई द इमेज, इमेज को आइडेंटिफाई करना है, उसका आंसर बताना है क्या है ये, ठीक है। बताएंगे फटाफट से क्या इसका क्या यूज होता है और किसको क्या बोलते हैं, बताएंगे फटाफट से। इसका क्या तो नाम है, इसका क्या यूज होता है, उसके बारे में मुझे बताएंगे फटाफट से। कि देखो इसकी अगर मैं आपसे बात करूं तो एक बैग टाइप है, एक थैला टाइप है बच्चों। एक क्या है, एक बैग टाइप आपको दिख रहा है कि सर एक तो ये बैग है जिसके अंदर ये मार्किंग करी गई है, करी गई है नहीं करी गई है कि सर बिल्कुल करी गई है। फिर इसके बाद यहाँ पे मार्किंग करी गई है, दिख रही है आप सभी को कि सर ये मार्किंग करी गई है। एक यहाँ पे कनेक्टर बताया गया है, ठीक है, जिसके ऊपर ढक्कन लगा हुआ है, ठीक है। ये हमारा पाइप है जिसके अंदर ये पाइप जा रहा है और ये कनेक्टर है, है नहीं है कि सर बिल्कुल है। अब इसका यूज क्या होता है मैं आपको बताता हूं। आपने कभी भी हॉस्पिटल्स में काम किया होगा तो आपने देखा होगा जनरली जो पेशेंट्स होते हैं, जनरली जो पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट्स होते हैं, जो अपनी मूव नहीं कर पाते हैं अपने बेड से, तो उनके अंदर एक फॉलीज कैथेटर लगा होता है।
क्या लगा होता है मेरे प्यारे बच्चों कि सर एक फॉलिस लगा होता है, एक फॉलिस, एक पेशाब नली लगी हुई होती है, उसके अंदर इसको कनेक्ट किया जाता है इस वाले पार्ट को। इस वाले पार्ट को, कनेक्टर को हम उसके अंदर क्या करते हैं बच्चों, कनेक्ट करने का काम करते हैं और कनेक्ट करके उसको क्या करते हैं, यूरिन को उसके अंदर ड्रेन कर लिया जाता है। करते हैं नहीं करते हैं? क्या सर बिल्कुल करते हैं। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं कि इसको हम बोल सकते हैं ड्रेन बैग बोल सकते हैं, या फिर हम इसको बोलते हैं यूरो बैग। क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्या मेरी बात समझ में आ गई? तो इसको क्या बोलते हैं, यूरोमीटर बोलते हैं, यूरो बैग बोलते हैं या सक्शन बैग बोलते हैं। देखो इस पे ऑल नहीं बोलेंगे, यूरोमीटर, मीटर इसलिए नहीं बोलेंगे, इसमें कोई मीटर की आ, इसके ऊपर कोई मीटर नहीं है, इसके ऊपर कोई मीटर नहीं है। जनरली इसके अंदर मार्किंग्स हैं लेकिन इसके अंदर मीटर नहीं है। आगे बात समझ में। एक होता है यूरो बैग, <clears throat> तो इसको आपको पता लग गया होगा कि सर यूरो बैग होता है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी कुछ चंद पार्ट्स के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ कि सर इसको क्या बोलते हैं कि सर यूरो बैग बोलते हैं। इसका कहाँ कहाँ पे यूज हो सकता है कि सर एक तो हम यूरिन को ड्रेन करने के लिए यूज हो सकते हैं कि हमने अगर एनजी ट्यूब को आपने देखा होगा काफी पेशेंट के अंदर एनजी ट्यूब को क्या करते हैं हम कंटिन्यूस सक्शन पे रखते हैं, रखते हैं नहीं रखते हैं, तो उनके अंदर भी हम क्या करते हैं इस बैग को लगा देते हैं। जितना भी नीजल से जो भी स्टमक से जो भी हमारा क्या आता है सिक्रेशंस आते हैं, जो भी वाइल प्रोडक्ट आते हैं, जो भी हमारा स्टमक से जो प्रोडक्ट आता है बाहर निकल के, वो इसके अंदर ड्रेन कर लिया जाता है या किसी भी ड्रेन के अंदर इसको यूज किया जा सकता है। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। अब देखो इसके अंदर बच्चों कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखो ये जो लास्ट वाली लाइन आपको देखने को मिल रही है ना, लास्ट वाली जो लाइन होती है इस पे मार्किंग होती है हंड्रेड तक की। कितना होता है कि सर इतने तक की मार्किंग होती है हंड्रेड। इसको ऐसे उल्टा करके देखा जाता है और इसके अंदर हंड्रेड की मार्किंग होती है। उसके बाद यहाँ पे मार्किंग, उसके बाद क्या होता है कि सर दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ ऐसे टाइप की मार्किंग बनी होती है। आगे बात समझ में <clears throat> कि सर यहाँ से हमारा क्या है कि सर इसको खाली किया जाता है कि सर यहाँ पे ढक्कन लगा होता है, इस ढक्कन को निकालते हैं और इसको खाली कर देते हैं। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। तो कभी भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है तो आपको इसके बारे में बताना है। आप जितनी भी इमेज मैं आपको बताऊंगा उनका आप स्क्रीनशॉट लेके रख लें या वीडियो को सेव कर लें ताकि आप फ्यूचर में इसको काम पड़े तो आप क्या कर सकते हो, उसको बार-बार देख सकते हो। आगे बात समझ में, चलिए आइडेंटिफाई द इमेज, मैं आपको एक इमेज बताऊंगा, उसको आपको आइडेंटिफाई करना है, उसको बताना है क्या है ये। देखो यहाँ पे इस इसके बारे में बताना, इसके बारे में बताना है कि ये क्या चीज है। मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ कि सर ये जो व्हाइट कलर का है इसके बारे में बात की जा रही है, ना कि इसके बारे में। ये आप सभी को पता है कि सर ये तो आईवी लाइन है, ये तो क्या है मेरे प्यारे बच्चों कि सर ये तो आईवी लाइन है। आईवी लाइन को फिक्स करते हैं उसको क्या कहते हैं, आईवी लाइन को फिक्स करने वाले पोर्शन को, फिक्स करने वाली टेप को हम क्या कहते हैं। देखो यहाँ पे बताया गया है कि सर माइक्रोपोर कहेंगे क्या? कि सर बिल्कुल माइक्रोपोर नहीं कहेंगे। माइक्रोपोर एक व्हाइट कलर का चीज होती है, ये ट्रांसपेरेंट होती है। ये आपको ट्रांसपेरेंट देखने को मिल रही है या नहीं मिल रही है? कि सर बिल्कुल मिल रही है। माइक्रोपोर कभी भी ट्रांसपेरेंट नहीं होता है, ना ही डिओडम होता है, ना ही डायनाप्लास्ट होता है। डायनाप्लास्ट आपने देखा होगा एकदम जो कपड़े वाला होता है, आपने देखा होगा कपड़े वाला जो होता है रेड रेड कलर का सा होता है, उसको बोलते हैं डायनाप्लास्ट। डिओडम क्या होता है कि सर किसी भी बुंड पे लगाते हैं, डिओडम के अंदर क्या <clears throat> जेली फॉर्म में एक लिक्विड क्या मिलता है आपको, उसके अंदर एक लेयर मिलती है, उसके अंदर एक एंटीसेप्टिक की लेयर मिलती है, उसके अंदर हम क्या लगाते हैं, किसी भी बेड सोर के ऊपर लगा सकते हैं, किसी भी बुंड के ऊपर, किसी भी ओपन बुंड के अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं, डिओडम को अप्लाई कर सकते हैं। इसको क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसको बोलते हैं टैगाडम। टैगाडम दो टाइप के होते हैं, एक होता है छोटा, एक होता है बड़ा। अगर मैं छोटे की बात करूं तो किसके लिए होता है कि सर आईवी लाइंस के लिए यूज होते हैं, और बड़ा वाला जो होता है वो सीवीपी की ड्रेसिंग के लिए होता है। सेंट्रल वीनस प्रेशर जब भी हम देखते हैं या सेंट्रल लाइन के लिए ड्रेसिंग जो बनती है उसको भी हम टैगाडम के नाम से ही जाना जाता है। अगर आपसे कोई ऐसी इमेज पूछे जाए तो आपको बिल्कुल क्या घबराना नहीं है, आपको आंसर बिल्कुल करेक्ट करना है। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? बहुत बढ़िया। चलिए अब दूसरी बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि सर इसका आइडेंटिफाई इमेज, इमेज को आइडेंटिफाई करना है, आंसर करना है, आराम से क्वेश्चन को समझना है। बताएंगे फटाफट से क्या है ये। <clears throat> ये क्या प्लास्टिक वायर है या पिगटेल कैथेटर है या यांकोर है या ऑल है? बताएंगे फटाफट से ये क्या चीज है। देखो वायर तो आप सभी को लग रहा है कि ये वायर है, लेकिन यहाँ पे यांकोर सेक्शन की बात करी गई है। यांकोर तो बिल्कुल नहीं होता मेरे प्यारे बच्चों। जब यांकोर नहीं है तो ऑल भी नहीं होगा। प्लास्टिक वायर तो है, प्लास्टिक वायर तो है, लेकिन प्लास्टिक वायर हम इसको नहीं बोल सकते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं कि सर पिगटेल कैथेटर बोला जाता है। पिगटेल कैथेटर की खास पहचान होती है, यहाँ पे एक लॉक सिस्टम पाया जाता है, यहाँ पे एक लॉक सिस्टम पाया जाता है और इसको ही बोलते हैं पिगटेल। पिगटेल को खास बात से समझ सकते हैं, पिगटेल को हम ऐसे जान सकते हैं कि इसके अंदर एक लॉक सिस्टम पाया जाता है और इसको मैनेज करने का काम किसका होता है मेरे प्यारे लाल लालियों? इसको होता है डॉक्टर, जो हमारा एनेस्थीसिया एसआर होता है, एनेस्थीसिया वाले डॉक्टर होते हैं, वही इसको मैनेज करते हैं, वही इसको बंद करते हैं, वही इसको चालू करते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? चलिए बहुत बढ़िया। आइडेंटिफाई द शोन इमेज, इस इमेज को हम क्या कहेंगे? आपको आंसर करना है ध्यान से। ये कौन सा ड्रेन है, ये किस प्रकार का ड्रेन है, फटाफट से आंसर करेंगे।
ये जो आपने दसवां क्वेश्चन नंबर, जो दसवां क्वेश्चन नंबर है, ये बच्चों पिगटेल कैथेटर नहीं है, इसको बोलते हैं, यहाँ पे गलती से मिस्टेक में मिसप्रिंट हो गई है, इसको पिगटेल नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं एपीड्यूरल कैथेटर। इसको क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पे करेक्ट कर लेना, इसको बोलते हैं एपीड्यूरल कैथेटर, इसको बोलते हैं एपीड्यूरल कैथेटर। आगे बात समझ में, करेक्ट कर लेना प्यारे बच्चों, ठीक है। आपको गलत नहीं पढ़ाएंगे, गलत नहीं पढ़ना है। इस, इसका मतलब होता है यहाँ पे एक लॉ सिस्टम होता है जो कि कहाँ जाता है, हमारे ड्यूरा मैटर के अंदर जाता है, एपिड्यूरल स्पेस के अंदर जाता है। इसीलिए क्योंकि ये स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जा रहा है, इसीलिए हम क्या कहते हैं, ये स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जाता है। हमारे ब्रेन की कवरिंग्स होती हैं, कौन सी, dura mater, pia mater, arachnoid maters, आपको पता है सभी को। मेनिंजीज जो होती है हमारे ब्रेन की कवरिंग होती है, उन तक ये जाने का काम करता है। इसीलिए इसको एनेस्थीसिया वाले जो एसआर्स होते हैं, एनेस्थीसिया वाले जो डॉक्टर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, इसको हैंडल करने का काम करते हैं। हमारे नर्सिंग ऑफिसर्स का ये हैंडल करने का काम नहीं होता है, क्योंकि ये स्टेराइल टेक्निक से ही क्या होता है, यूज होता है। क्योंकि इसके अंदर कोई भी इन्फेक्शन लगता है तो सीधा क्या कर सकता है, वो ब्रेन स्टेम के अंदर जा सकता है, इसीलिए हमारा इसका काम नहीं होता है। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। इस ड्रेन का नाम मुझे बताएंगे फटाफट से, इस ड्रेन का नाम क्या होने वाला है, ये ड्रेन को कहाँ लगाया गया है, या फिर हम कह सकते हैं इस ड्रेन का नाम क्या होने वाला है। फटाफट से आंसर करेंगे यहाँ पे, क्या इसका आंसर होने वाला है। आपको घबराना नहीं है, बताएंगे फटाफट से क्या आंसर है यहाँ पे। देखो इसके अंदर बताया गया है क्या जैक्सन पेट ड्रेनेज है, या रोमो ड्रेन है, या फिर हम कह सकते हैं पेंड्रो ड्रेन है, या फिर नन है, या कोई सा नहीं है। बताएंगे, ध्यान से समझना है। एक बल्ब जैसा आपको देखने को मिल रहा है कि सर एक बल्ब जैसा ड्रेन है, कि सर एक बल्ब जैसा ड्रेन है, इसके अंदर, इसके अंदर एक पाइप लगा हुआ है और इसको ड्रेन से जोड़ा गया है। इसको क्या कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसको कहते हैं जैक्सन पैट ड्रेनेज। ये कैसी आकृति का है सर, बल्ब आकृति का है। कि सर बल्ब के जैसा है, उसको बोलते हैं जैक्सन पैट ड्रेनेज। उसको क्या कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों, उसको कहते हैं Jackson Pratt drainage. Romo drain क्या होता है, पेनरोज ड्रेन क्या होता है, मैं आपको आगे बताऊंगा। आगे बात समझ में। इस फिलहाल आपको ये समझना है कि जैक्सन पैट ड्रेनेज कैसा है, कि सर ऐसा है। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को कि केवल बल्ब के जैसा होता है, उसको बोलते हैं जैक्सन पैट ड्रेनेज। आगे बात समझ में, चलिए आइडेंटिफाई द शोन इमेज। आपको इस इमेज के बारे में बताना है ये कौन सा ड्रेन होता है, ये कौन सा ड्रेन होता है। जो पाइप आपको देखने को मिल रहा है, एक प्लास्टिक का जो पाइप आपको देखने को मिलता है, इस ड्रेन को किस नाम से जाना जाता है। करेंगे फटाफट से आंसर, क्या होने वाला है आप सभी का।
बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताएंगे फटाफट से। देखो जैक्सन पेट ड्रेनेज तो नहीं होगा क्योंकि जैक्सन पेट तो मैंने अभी अभी आपको बताया है। अब या तो रोमो होगा या पेन होगा। अब आपको सिंपल सी भाषा में मैं आपको समझाता हूं कि सर ये पाइप जो है एक पेन जैसा देखने को मिलता है, एक पेन जैसा होता है, पी फोर पेन होता है और पी फोर पाइप होता है। तो ये कैसा ड्रेन हो गया मेरे प्यारे लाल लालियों कि सर ये तो पेन रोज ड्रेन हो गया। कैसा हो गया कि सर पेन रोज ड्रेन हो गया। किसी भी बॉडी पार्ट को पेन, आप किसी भी बॉडी के फ्लूइड को ड्रेन करने के लिए हम क्या यूज करते हैं कि सर पेन रोज ड्रेन का यूज कर सकते हैं। कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं कि सर बिल्कुल कर सकते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? आपको बिल्कुल नहीं घबराना है, आपको टेंशन नहीं लेनी है। जितने भी इमेज बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं मैं आपको सारे पढ़ा दूंगा। आगे बात समझ में, उनसे बाहर कोई भी आपका एक भी प्रकार का कोई ड्रेन नहीं जाएगा, किसी भी प्रकार का कोई इमेज बाहर नहीं जाएगी। आगे बात समझ, जितने भी पांच से दस क्वेश्चन बनते हैं, देखो इमेज बेस्ड क्वेश्चंस का एक सिनेरियो होता है, एक पढ़ने का तरीका होता है, हर चीज़ को देखने का तरीका होता है। देखो जितनी चीज़ें एम्स के अंदर जो चीज़ें पूछी जाती हैं या यूज़ होती हैं, वही एम्स आपसे क्या करता है, एग्जाम के अंदर पुट करता है। ऐसा नहीं है कि वो जो फॉरेन में यूज़ हो रही है उसको यहाँ पूछ लेगा वो, ऐसा नहीं होता है कभी भी। जो चीज़ें हमारे यहाँ पे यूज़ होती हैं मोस्टली उन्हीं के बारे में आपसे पूछा जाता है और उनके लिए मैं आपसे यहाँ पे बैठा हूँ। जो जितने भी aiims delhi के अंदर यूज होती हैं सबके बारे में हम आपको बता देंगे। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। तो पेन फोर, पी फोर पेन होता है कि सर पी फोर पाइप होता है, तो पेन रोज ड्रेन कैसा होगा कि सर पाइप जैसा होगा। कैसा होगा मेरे प्यारे बच्चों कि सर पाइप जैसा होगा। क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आइडेंटिफाई द इमेज, इसको आइडेंटिफाई करना है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बारे में मुझे आप बताएंगे, कुछ बताएंगे फटाफट से, ये क्या चीज है मेरे, <clears throat> ये क्या चीज है बताएंगे यहाँ पे। ये दोनों इमेजेस जो हैं वो सेम है। देखो ये इमेजेस जो हैं बच्चों वो दोनों सेम है, इसके बारे में मुझे आप बता देंगे। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस नहीं है, आपको सिंपल आंसर करना है कि क्या है। देखो मैं आपके बारे में आपको बताता हूं, मैंने आपको बताया था कि सर एक होता है फीमेल कैथेटर, एक होता है फीमेल कैथेटर होता है, फीमेल कैथेटर हम बाल सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि सर एक तो फीमेल कैथेटर होता है, फॉलीस होता है। मैंने आपको बताया था कौन सा होता है कि सर फॉलीस कैथेटर होता है। फॉलीस को हम मेल के अंदर भी यूज कर सकते हैं, फीमेल के अंदर भी यूज कर सकते हैं। कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं कि सर बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसा ड्रेन है जिसको फीमेल के अंदर यूज नहीं कर सकते हैं, only on, only use in male. तो कैसा के, कैसा कह सकते हैं कि सर मेल कैथेटर होता है। इसका दूसरे नाम होते हैं कि इसको कहते हैं सर कॉन्डोम कैथेटर के नाम से भी जाना जाता है, कि सर इसको ईएमसी के नाम से भी जानते हैं। ईएमसी का मतलब होता है एक्सटर्नल मेल कैथेटर आप सभी को पता है, अगर किसी को नहीं पता है तो प्लीज़ लिख लेंगे इस बातों को। इन तीनों चारों बातें जो हैं मैंने आपको बताई हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका यूज कब करते हैं, इसके अंदर क्या होता है बच्चों, इसके अंदर इसका यूज क्यों करते हैं कि इसके अंदर लेस चांसेस होते हैं, less possibility of, less possibility of infection, कि इस सर इसके अंदर इन्फेक्शन की जो पॉसिबिलिटी होती है वो कम हो जाती है फॉलिस की वजह से। फॉलिस के अंदर तो इंटरनल पार्ट्स के अंदर जा सकता है, जा सकता है नहीं जा सकता, क्योंकि वो अंदर तक पड़ा हुआ है, आपके ब्लैडर तक पड़ा हुआ है वो कैथेटर, लेकिन इसके अंदर कोई भी रोल नहीं होता है इंटरनल, ये एक्सटर्नल मेल कैथेटर होता है। मेल के पेनिस पे इसको चढ़ा दिया जाता है, जो आपको ये देखने को मिल रहा है। <clears throat> जैसे ही कॉन्डम को चढ़ाते हैं वैसे ही आप इसको मेल कैथेटर, कॉन्डम कैथेटर इसको इसलिए बोला गया है क्योंकि वैसे ही इसकी जो आ, शेप होती है, इसका जो आ, हम कह सकते हैं इसका जो काम होता है वो वैसे ही होता है। आगे बात समझ में। और जो आपको ये देखने को मिलता है, ये वाला जो पोर्ट आपको देखने को मिलता है, इसको हम क्या करते हैं कि सर यूरो बैग से कनेक्ट कर देते हैं। करते हैं नहीं करते हैं कि सर इसको यूरो बैग से कनेक्ट कर देते हैं और क्या करते हैं उसको ड्रेन कर लेते हैं। क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है? मैंने आपको बताया कि सर मेल कैथेटर होता है, कॉन्डोम कैथेटर इसको बोलते हैं, एक्सटर्नल मेल कैथेटर होता है। Question of the day, question ये यूनिक है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब इसके अंदर आपको पूरी क्लास अगर मेरी लेनी है तो आपको मेरे फंडामेंटल के सेक्शन के अंदर जाना पड़ेगा, आपको वहां से पूरी डिटेल के बारे में मैं आपको बता दिया है। आगे बात समझ में, आप प्लेलिस्ट के अंदर जाओगे, वहां पे फंडामेंटल की सीरीज को खोलोगे, फंडामेंटल के अंदर बहुत सारी क्लासेस मैंने आपको दी हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको हम कब चेक करते हैं, इसके अंदर एक ही चीज़ हो सकती है, इसके अंदर ब्लड सप्लाई अल्टर्ड कर देता है। ये क्या कर देता है मेरे प्यारे बच्चों कि सर ब्लड सप्लाई अल्टर्ड हो जाती है, अल्टर अल्टर्ड हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि ये टाइट होता है थोड़ा सा। क्यों? ये पेनिस पे क्या करता है, टाइट अपनी ग्रिप बना लेता है, उसकी वजह से वहां पे ब्लड सप्लाई अल्टर्ड होने के चांसेस होते हैं। इसको चेंज कब किया जाता है कि सर एवरी 24 आवर्स के अंदर इसको चेंज किया जाता है, या फिर पर डे हम इसको चेंज करते हैं, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर टाइटनेस होने के कारण हमें क्या करनी पड़ती है, इसको चेंज करना पड़ता है। और इसके अंदर हमें every two to three hours, every two hours हमें पेटेंसी को चेक करना होता है। पेटेंसी का मतलब समझ रहे हो? पेटेंसी का मतलब हमें ब्लड सप्लाई को चेक करना होता है कि वहां से ब्लड सप्लाई प्रॉपर है या नहीं है। आगे बात समझ में, क्या मेरी बात आपको समझ में आई या नहीं आई? अगर आपसे पूछा जाए कि मेल कैथेटर कौन सा होता है तो आपको इसका आंसर कर देना है। ध्यान से देखेंगे सारे बच्चे इमेज को, स्क्रीनशॉट जिसको लेना है बच्चे को वो ले सकता है यहाँ से। आगे मेरी बात समझ में आप सभी को? चलिए।
क्वेश्चन नंबर <clears throat> अगले की बात करते हैं कि sir identify the shown image. Image को आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा ड्रेन होने वाला है। देखो आपको मैंने अभी अभी आपको बताया जैक्सन पेट ड्रेनेज जो होता है वो बल्ब के आकार का होता है कि सर जैक्सन जो प्लेट होता है वो बल्ब के आकार का था, अभी आपको देखा था कि सर पेन रोज ड्रेन पेन जैसा होता है कि सर एक पाइप जैसा होता है, उसको बोलते हैं पेन रोज ड्रेन। अब ये बचा कुचा कौन सा कि सर रोमो ड्रेन होता है। रोमो ड्रेन के अंदर एक खास बात होती है कि इसके अंदर ये नालियाँ पाई जाती हैं कि सर इसके अंदर ये नालियाँ पाई जाती हैं। ये क्या करती हैं मेरे प्यारे लाल लालियों, ये नेगेटिव प्रेशर को क्या करती हैं, क्रिएट करती हैं। और नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करने का मतलब है जितना भी ड्रेन होता है वो इजीली खींचने का काम करती हैं। कैसे खींचते हैं मैं आपको बताता हूँ। जैसे इस कनेक्टर को आपने इसको डिस्कनेक्ट कर दिया, अब इसको आपको स्क्वीज करना है, इसको दबाना है नालियों के थ्रू, इसको दबाना है और इसको टाइट कस देना है, इसको टाइट कस देना है मेरे प्यारे बच्चों। जैसे ही आप कसते हो और इसको वुंड से कनेक्ट करते हो और इसको छोड़ोगे तो इसके अंदर नेगेटिव प्रेशर देखने को मिलेगा और जितना भी जितना भी मटेरियल, जितना भी फ्लूइड होता है वो कहाँ आ सकता है, इसके अंदर आ जाता है। क्या मेरी बात समझ में आ गई है आपको? बहुत बढ़िया। इसको ध्यान से, इमेज को ध्यान रख लेना। इंजेक्शन पे ड्रेनेज के अंदर, रोमो ड्रेन के अंदर, पेनरोज ड्रेन के अंदर बहुत बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसीलिए मैं इन पे जोर ज़्यादा दे रहा हूं। आपको समझना है, स्क्रीनशॉट लेना है, नहीं समझ में आए तो बार-बार वीडियो को देखना है, समझना है। आगे बात समझ में, ये क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होने चाहिए। चलिए, आइडेंटिफाई द शोन इमेज, इसको आइडेंटिफाई करना है ये कौन सा है, इन्फ्यूजन पंप है या सिरिंज पंप है। काफी बच्चों का बहुत बार कंफ्यूजन होता है कि सर इन्फ्यूजन पंप क्या होता है, सिरिंज पंप क्या होता है, दोनों एक ही होते हैं या अलग-अलग होते हैं, इनका मतलब क्या है, इनका मतलब क्या है, बताएंगे फटाफट से। देखो मैं सबसे पहली बात आपको क्लियर कर दूं, इन्फ्यूजन पंप कह सकते हो या सिरिंज पंप कह सकते हो, दोनों का लगभग मतलब सेम होता है, दोनों एक जैसे देखने को मिलते हैं। आगे बात समझ में। अब इन्फ्यूजन पंप का यूज क्यों करते हैं आपको पता है क्या? आपको पता है कि इन्फ्यूजन पंप का यूज क्यों करते हैं? कि मैं आपको बता देता हूं। इन्फ्यूजन पंप का इसलिए यूज करते हैं, किसी भी ड्रग को, किसी भी ड्रग को आपको किसी भी फिक्स डोज के अंदर, अग-, अगर किस फिक्स डोज के अंदर, फिक्स टाइम के अंदर आपको किसी भी ड्रग को देना है तो हम इन्फ्यूजन पंप का यूज करते हैं। जैसे कि सेडेटिव ड्रग्स होती हैं, जैसे कि मैं आपसे बात करूं कि सर सेडेटिव ड्रग्स होती हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि जो नॉर एड्रेनलिन वगैरह होता है, या फिर हम कह सकते हैं एड्रेनलिन होते हैं, एट्रोपिन होता है, या फिर हम कह सकते हैं मिडाज होता है, या फिर सेडेटिव जो जितनी भी ड्रग्स होती हैं, जो कार्डियक इरिटेंट ड्रग्स होती हैं, कार्डियक ड्रग्स होती हैं, जो बीपी वीपी के इश्यू में होती हैं, यूज होती हैं, उनको हम किसके लिए यूज करते हैं कि सर इन्फ्यूजन पंप से यूज करते हैं। ये हमारा जो होता है, ये हमारा क्या होता है, प्लंगर इसके अंदर सेट होता है, और हमारा जो ये, ये जो है हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है, ये हटके बाहर आता है, और इसके अंदर हम क्या करते हैं, अपनी सिरिंज को फिट कर देते हैं।
और ये हमारे ये हमारे क्या होते हैं, एडजस्ट यहाँ से करते हैं, जितनी रेट आपको देनी होती है उतनी रेट की नंबरिंग्स होती हैं, उतनी रेट से आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, उतनी ही रेट से आप क्या कर सकते हो मेरे प्यारे बच्चों, वहाँ पे आप सेट कर सकते हो। और सेट करके जितनी आपको डोज देनी होती है, जैसे सपोज दैट एक डॉक्टर ने आपको बोला है कि फाइव एम एल पर आवर इसको ये ड्रग, ये जो ड्रग है वो जानी चाहिए, तो आपको फाइव सेलेक्ट करना है, क्योंकि इसके अंदर पर एम एल पर आवर के अंदर ही डोज डायलर होता है, उसी हिसाब से आपको जो ड्रग है ऑटोमेटिक चली जाती है। क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों? आ गई या नहीं आई? कि सर बिल्कुल आ गई है। तो बहुत बढ़िया चीज़ है, आपको इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको कभी भी इन्फ्यूजन पंप या सिरिंज पंप से क्वेश्चन आता है तो आपको जवाब बेझिझक देना है। आगे बात समझ में, किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। हाँ, इसके बारे में बताएंगे ये क्या चीज़ है भैया। ये दस नंबर लिखा हुआ है, दस नंबर क्या है कि सर इसके अंदर एक बोतल सी बनी हुई है, ये क्या है? और ये धार जैसा आपको देखने को मिलता है, ये क्या चीज़ है? बताएंगे फटाफट से कि सर ये क्या चीज़ होने वाली है, कि सर ये क्या चीज़ होने वाली है, फटाफट से बताएंगे क्या है, बताएंगे फटाफट से कि क्या स्कैल्पल होता है, क्या सर्जिकल ब्लेड होती है, या नॉर्मल ब्लेड बोलती हैं, या ऑल बोलते हैं। कि सर इसको नॉर्मल ब्लेड तो नहीं बोल सकते, इससे हम सेविंग तो नहीं करते हैं, ये टोपाज की तो नहीं है? कि सर बिल्कुल नहीं है, ये टोपाज की ब्लेड नहीं है। ये कैसी ब्लेड है मेरे प्यारे बच्चों? कि सर ये सर्जिकल ब्लेड है, सर्जरी के अंदर काम आती है, बहुत धारदार होती है, नंबरिंग से अकॉर्डिंग होती है। नंबरिंग कैसे होती है, जैसे आपको इसके अंदर दस नंबर देखने को मिलता है, दस होती है, बारह होती है, चौदह होती है, सोलह, बाईस, ऐसे बहुत नंबरिंग की होती है। आगे बात समझ में, तो आपको इसकी इमेज को ध्यान रखना है कि ये क्या होती है बच्चों, कि सर ये होती है सिर्फ और सिर्फ ब्लेड का काम करती है। कैसी होती है कि सर ये तो सिर्फ क्या होती है, ब्लेड होती है। होती है नहीं होती है? कि सर ब्लेड होती है। आगे बात समझ में, चलिए अब मैं आपसे बात करूं सर स्कैल्पल क्या है। स्कैल्पल को यूज किया जाता है ब्लेड को लगाने के लिए। इसके अंदर जो आपको ये हंसियाकार देखने को मिलता है ना, ये जो आपको छेद देखने को मिलती है, ये जो बोतल जैसा आपको देखने को मिलता है, ये उसके ऊपर बना होता है, इसके अंदर फिट कर दिया जाता है स्कैल्पल पे, और इसको इजीली हम यूज कर सकते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा उसकी भी डायग्राम, टेंशन ना लीजिए आप सभी। आइडेंटिफाई द इमेज, इसको क्या बोलेंगे भैया? एक तो ये सिरिंज होती है, या टॉमी सिरिंज है, या ए एंड बी है, या ऑल है, बताएंगे। देखो ये पक्की बात है, ये तो हमारी सिरिंज है, लेकिन इसके अंदर हमने जब सिरिंज देखा था तो ऐसे कुछ हो, नहीं होता है होता। हमारी जो सिरिंजेस होती हैं वो नॉर्मल कैसी देखने को मिलती हैं कि सर ऐसी होती है। नॉर्मल जो सिरिंज होती है वो ऐसी होती है, हम इससे क्या करते हैं, प्लंगर से खींचते हैं और पुश करते हैं, प्लंगर से खींचते हैं और पुश करते हैं। लेकिन इसके अंदर तो कुछ अजीब सी दास्तान आपको देखने को मिलती है।
कुछ आपको अजीब से पॉट्स, आपको अजीब से पार्ट्स देखने को मिल रहे हैं। एक आपको ये देखने को मिल रहा है, ये बड़ा होता है, ये और भी बड़ा है, है या नहीं है? तो इसका यूज कहाँ करते हैं और इसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं टॉमी सिरिंज। इसको बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसको बोलते हैं टॉमी सिरिंज। और कहाँ इसका यूज जो होता है वो हम क्या करते हैं, हमारे फॉलीस को या फिर चेस्ट ट्यूब को फ्लश करने के लिए यूज करते हैं। किसके लिए करते हैं कि सर फ्लश करने के लिए यूज करते हैं। सपोज दैट किसी पेशेंट, आप एक नर्सिंग ऑफिसर हो एम्स के अंदर, अगर किसी पेशेंट को यूरिन नहीं आ रहा है, अगर किसी पेशेंट को यूरिन नहीं आ रहा है, यूरिन नॉट कम अगर नहीं आता है तो आपको डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। डॉक्टर क्या कहेगा आपसे? डॉक्टर कहेगा कि आप एक बार फॉलिस कैथेटर को फ्लश करके देख लीजिए, कहीं ब्लॉकेज होगा तो खुल जाएगा। आगे बात समझ में? तो आप क्या करोगे, जाओगे ट्रीटमेंट रूम के अंदर अपने, और वहां से जहां भी आपका स्टोर रखा होता है वहां पे आप जाओगे, वहां से एक टॉमी सिरिंज लोगे, उसमें अंदर एनएस भरोगे, फिफ्टी, अ, फिफ्टी एम एल, पूरा टोटली जो स्टेराइल प्रोसीजर आपको करना है। आगे बात समझ में? आपने उसके अंदर fifty M L, fifty M L N S भरा, एनएस भर के आपने उसके अंदर क्या किया, फॉलिस के अंदर फ्लश करने की कोशिश की। आपने फ्लश किया तो उसका क्या हो गया कि सर यूरिन आउटपुट आ गया। तो इसका मतलब क्या था कि फ्लश करने से आपका यूरिन आउटपुट क्या है, आ गया है। तो ब्लॉकेज था कहीं पे, तो इसका हम क्या करते हैं, यूज करते हैं फ्लश करने के लिए। आगे बात सुन में, क्योंकि कभी भी क्या होता है इसके अंदर ये बड़ा होने का कारण क्या है, ये बड़ा होने का कारण क्या है, ये नॉर्मल भी बनाया जा सकता था, लेकिन ये स्पेशल सिरिंज होती है only use in the flush, flush के अंदर ही यूज होती है। आगे बात समझ में क्यों होती है, क्योंकि जो बड़ा कनेक्टर होता है वो इजीली इंसर्ट हो जाता है किसके अंदर, हमारे फॉलिस कैथेटर के अंदर। ये उसी के अकॉर्डिंग साइज बनाई गई है। आप जैसे ही क्या करोगे, इसके अंदर इंसर्ट करोगे और आपको ये जो उभार देखने को मिलता है ना, ये जो उभार है, ये जो उभार आपको देखने को मिल रहा है, ये उसके अंदर लीकेज को प्रिवेंट करता है कि वापस बैक फ्लो ना आए। आगे बात समझ में, क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है या समझ में आ गई है? चलिए, तो इसको बोलते हैं टॉमी सिरिंज। कभी भी आपको घबराना नहीं है किसी भी क्वेश्चन से। समझ में आ गई आप सभी को? बहुत बढ़िया। तो बताएंगे यहाँ पे शोन द आइडेंटिफाई इमेज, इस इमेज को हम क्या कहते हैं, इस इमेज को हम क्या कहते हैं, इस इमेज को किस नाम से जाना जाता है? क्या इसको ब्लेड कहते हैं कि सर इसको ब्लेड नहीं कहते? क्या सर्जिकल ब्लेड कहते हैं कि अभी अभी हमने देखा सर्जिकल ब्लेड नहीं कहते, तो इसको कहते हैं स्कैल्पल। इसके अंदर क्या करते हैं यूज, इसको बोलते हैं स्कैल्पल। इसके अंदर हम क्या करते हैं मेरे, मेरे प्यारे बच्चों, इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, बताएंगे फटाफट से क्या करेंगे, जल्दी से आंसर देंगे फटाफट से, क्या आंसर होने वाला है इस चीज का, फटाफट से आंसर देंगे।
क्या इसको स्कैल्पल बोलते हैं, क्या ब्लेड बोलते हैं या सर्जिकल ब्लेड बोलते हैं? फटाफट से आंसर देंगे, जल्दी बताएंगे क्या आंसर होने वाला है इसका। करेक्ट आंसर क्या होने वाला है मेरे प्यारे बच्चों? इसका आंसर होने वाला है बीपी हैंडल। इसको बोलते हैं बीपी हैंडल। यहाँ पे किसी प्रकार का कोई आंसर करेक्ट नहीं होगा। आगे बात में इसके अंदर सर्जिकल ब्लेड को, स्कैल्पल को हम क्या करते हैं, यूज करते हैं और क्या करते हैं, कट करने के लिए प्रोसीजर में काम लेते हैं। आगे बात समझ में, यहाँ पे जो हमारी ब्लेड होती है वो फिट हो जाती है, इस खांचे के अंदर फिट हो जाती है और फिट होने के बाद उसका हम इजीली यूज कर सकते हैं क्योंकि उसके अंदर पकड़ने के लिए साधन नहीं होता है, इसलिए हम बीपी हैंडल का यूज करते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? यहाँ तक कि क्लास में किसी को कोई डाउट है? फटाफट से आंसर करेंगे। यहाँ तक कि क्लास में किसी को डाउट है? नहीं है तो थैंक यू सो मच. आज के लिए हमारी इतनी ही क्लास काफ़ी है। आज के लिए हमने कुछ इमेजेस को देखा, कुछ IMPORTANT IMAGES हमारी थी जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। आपको इनको पढ़ना है। क्लास पसंद आई हो तो please like share and subscribe करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे ताकि हमें और आपको दोनों को मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट लाते रहें। Thank you so much for being there. इसी तरह पढ़ते रहें और बढ़ते रहें।